Hello, good evening, good morning. आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले वो इंडियन हिस्ट्री का सबसे इम्पॉर्टेंट फेज अगर कुछ हो सकता है तो वो है जो कि INDUS VALLEY CIVILISATION है, ठीक है। uh, हम लोग हर कोई जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो कुछ ना कुछ इसके बारे में जानते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जानते हैं या हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं, ठीक है, या अलग-अलग अपने, या इंडस कल्चर भी बहुत लोग बोलते हैं, ठीक है, अपने अपने तरीके से इसको बहुत सारा नाम भी दिया गया है। लेकिन अ, ये अभी तक हमने जो दो लेक्चर कवर करे, जो प्री हिस्टोरिक, अ, पीरियड था इंडिया का, उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो फेज है वो हमारा इंडस वैली कल्चर का था या INDUS VALLEY CIVILISATION का था। तो इस वीडियो में हम लोग बहुत अच्छे डिटेल में जाएँगे, दो पार्ट में इस वीडियो को हम लोग रखेंगे। पहले पार्ट में हम लोग इंडस वैली जो सिविलाइजेशन है उसके फीचर्स को देखेंगे, इंपॉर्टेंट फीचर्स को देखेंगे, आखिर वो साइट क्या है। हम लोग, अ, अच्छे से अच्छे बारीक चीज़ों को डिस्कस करने का कोशिश करेंगे। और दूसरा जो पार्ट होगा उसमें हम लोग इंपॉर्टेंट साइट्स, उसके बारे में जो फैक्ट है, जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके जानने के लिए भी जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है हम उसको देखेंगे, ठीक है। तो, अ, हमारे सामने जो अभी आप एक इमेज देख रहे हैं, इस इमेज में आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ काफ़ी ज़्यादा कुछ सिटीज़ का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। और यही सिटीज़ मिलकर के बनाते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता, जिसका नाम इंडस रिवर के वजह से पड़ा। जो ये सिंड-, इंड-, INDUS VALLEY CIVILISATION हम बात करते हैं, इसका नाम देने का मुख्य कारण है कि ये जो कल्चर है ये इंडस रिवर के इर्द गिर्द ही बसी रही, या शुरुआती दौर पर जो एक्सकवेशन हुए वो इंडस रिवर के किनारे ही हुए, जो मेजर साइट्स थी सिंधु घाटी के किनारे थी। हालाँकि आज की डेट में बहुत सारी साइट्स जो हैं वो इंडस वैली के बाहर भी मिली है। अगर हम एक रफ फिगर में बात करें तो कम से कम 600, एटलीस्ट 600 साइट्स जो हैं इतनी आज के डेट में डिस्कवर हो चुकी है, जिनमें से, अ, 60 साइट्स जो हैं वो बहुत फुल प्रूफ में निकली है। फुल प्रूफ कहने का मतलब क्या, वो पूरा उनका स्ट्रक्चर हमारे पास में है, जिनमें जो इंपॉर्टेंट साइट्स है वो हड़प्पा है, मोहनजोदारो है, राखीगढ़ी है, धौलावीरा है, आप यहाँ पे देख सकते होंगे। तो हम लोग इस वीडियो में, अ, पिक्चर्स का भी बहुत इस्तेमाल करेंगे। इमेजेस का इस्तेमाल ज़्यादा करने से क्या होता है कि चीज़ें दिमाग में बैठती हैं, हम उस चीज़ को ऑब्जर्व कर पाते हैं, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप जो भी फैक्ट यहाँ पे डिस्कस किया जाए उसको आप नोट डाउन भी करिएगा और आप स्क्रीनशॉट वगैरह भी लेके चलिएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन में इससे बाहर कुछ नहीं आता, खासकर एसएससी बेस्ड एग्जामिनेशन में इससे बाहर और कुछ नहीं आएगा। जो भी क्वेश्चन होंगे सब यहीं से आएँगे और नॉलेज भी आप यहाँ से गेन कर पाओगे, ठीक है। तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। डेफिनेटली आप 1 से 2 मार्क्स तो एनी हाउ जो हिस्ट्री में अपना 10-12 क्वेश्चन आता है वो यहाँ से ही आएँगे।
तो सबसे पहले क्या है कि इस, ये कल्चर आया कहाँ से, ये है क्या, तो थोड़ा सा एक रफ एस्टिमेट ले लेते हैं, एक स्टोरी, एक कहानी सुनते हैं, बहुत मज़ेदार कहानी। देखो क्या है कि इंडिया में लंबे समय से जब ब्रिटिशर्स ने वो रूल शुरू किया, जब वो शासन उन्होंने शुरू किया, तो जगह जगह वो जब ट्रैवल करे तो उनको बहुत सारी पुरानी पुरानी चीज़ें मिलती चली। जो ज़्यादातर पुरानी चीज़ें मिली वो कहीं ना कहीं बुद्धिज़्म से जुड़ती चली गई, बुद्धिस्ट चीज़ों से जुड़ती चली गई। चाहे वो बिहार में एक्सकवेशन के रूप में निकला हो, चाहे वो आपको स्तूप के फॉर्म में निकला हो, चाहे वो पिलर्स के फॉर्म में, आप जानते हैं अशोकन पिलर हो, सारनाथ का एक्सकवेशन हो, तो कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा जैसा आज आप देखते हो उस तरीके का एक्सकवेशन तो उस समय तक नहीं हो पाया था, लेकिन फिर भी एक हद तक चीज़ें क्लियर थी कि इंडिया में बुद्धिस्ट कल्चर बहुत लंबे समय तक प्रिवेल करा और हमारी हिस्ट्री वहीं तक रुक जाती थी कि बुद्धिज्म तक ही रुक चले जाते, क्योंकि उनको हर वक्त ब्रिटिशर्स को देखे, क्योंकि बिहार से लेकर के अगर हम तक्षशिला तक जाएं तो हमको केवल बुद्धिस्ट स्ट्रक्चर ही दिखते थे, चाहे वो कुषाणकालीन हो, चाहे मौर्यकालीन हो, चाहे उसके बाद के हो, लेकिन वो बुद्धिस्ट कल्चर ही देखते थे। लेकिन INDUS VALLEY CIVILISATION जो है इसने उनके परसेप्शन को चेंज किया और इंडिया बुद्धिज्म से भी बहुत पहले चला गया, बुद्धिज्म से भी पाँच हज़ार साल पहले पीछे चला गया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कहानी की शुरुआत कहाँ से हुई, देखो क्या था, ब्रिटिशर्स जब भारत में आए थे ना, उन्होंने बहुत सारी अलग-अलग विंग बनाई, उसमें से भी बहुत लोग थे जो बहुत क्यूरियस पीपल थे। इसमें एक व्यक्ति का नाम था चार्ल्स मेसन। ये, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पेपर के लिए भी काम आ सकता है। चार्ल्स मेसन आएगा ही पेपर में पूछते हैं। चार्ल्स मेसन जो है ना, ये लगभग 1820-22 के आसपास में, ठीक है। देखो ये सब डेट्स वगैरह ऐसे नहीं पूछ देगा, ठीक है। जब भी डेट्स आपसे पूछा जाएगा ना, बिल्कुल ठोस एक्यूरेट, ठीक है, वैसा। ये तो इन्होंने अपना राइटिंग किया तो इन्होंने भी कोई प्रॉपर ऐसा डेट नहीं मेंशन किया, लेकिन 1820 से लेकर के 1829 के फेज में अगर हम ये पूरे फेज में बात करें तो चार्ल्स मेसन ने ना इस एरिया में, ये, ये वाला जो पूरा एरिया है, इसमें काफ़ी ज़्यादा इन्होंने छोटी-छोटी साइट्स को देखा जो कि मेजोरिटी बुद्धिज्म की थी, ठीक है। ये अठारह सौ उनतीस के आसपास में ये तक्षशिला, इसके आसपास में यहाँ पे एक्सकवेशन किए थे। यहाँ पे तक्षशिला है, आप तक्षशिला का नाम आप जानते हो, जो कि हमारे मौर्यन कल्चर के जो सबसे अच्छे राजा चंद्रगुप्त मौर्य थे, कहीं ना कहीं उनसे जुड़ता है, ठीक है। तो जब ये गुजर रहे थे ना इस एरिया में, ठीक है, तो ये यहाँ पर लगभग पाकिस्तान, यानी कि पाकिस्तान का पंजाब का जो एरिया है, वहाँ पे साहिवाल नाम का एक डिस्ट्रिक्ट था उस वक्त, ठीक है। वो वहाँ से गुजर रहे थे, वहाँ पे भी मोंटगोमरी नाम की जगह थी, ठीक है।
मोंटगोमरी याद रखना है ऐसे करके, पेपर के लिए थोड़ा सा काम का हो सकता है। जब ये यहाँ से गुजर रहे थे तो इनको एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर दिखा, ठीक है, जो स्ट्रक्चर आपको काफ़ी ज़्यादा ईंटों से बना हुआ था, है ना, ईंटों से, और जो ईंटें बनी हुई थी बिल्कुल परफेक्ट, ठीक है, जो मॉडर्न डे ब्रिक्स थी उस तरीके, मॉडर्न डे मतलब उनके ज़माने में ब्रिक्स वगैरह जब वो फोर्ट बनाने लगे थे उस तरीके का ब्रिक्स का इस्तेमाल करते थे, बिल्कुल शेप में, सब शेप में। इन्होंने इग्नोर किया और ये आगे निकल गए, लेकिन हाँ इन्होंने अकाउंट ज़रूर किया कि जब मैं वहाँ से गुजर रहा था तो मुझे चीज़ें मिली, लेकिन क्योंकि ये एरिया जो है, ये पूरा एरिया है वो रावी नदी के किनारे था, ये जो है ना रावी नदी के तट पर था, तो उस एरिया में फ्लडिंग काफ़ी होती रहती है, पानी हमेशा जल स्तर बढ़ता है और फिर नीचे चला जाता है। तो उस कारण से क्या हुआ कि जो रियल साइट है, जो बेस साइट है, वो कहीं ना कहीं छिपा हुआ था और इनका उन वैसा इंटरेस्ट भी नहीं था कि इसको जाके एक्सकवेट करे, क्योंकि जो चीज़ें ऊपर नज़र आ रही थी तो इनको लगा कि नीचे कुछ होगा नहीं, इन्होंने अपने अकाउंट में ऐसे लिखा। ये तक्षशिला की तरफ गए, इन्होंने तक्षशिला में काफ़ी अच्छी डिस्कवरी की, ठीक है। अब ये अकाउंट वहाँ पर रहा, उसके बाद इसके ऊपर में किसी ने कोई अलग रिसर्च, कोई ध्यान नहीं दिया। हाँ, अकाउंटिंग जरूर हुआ कि साहिवाल मोंटगोमरी के पास में कुछ चीज़ें हैं, हालांकि हड़प्पा नाम नहीं आया था कहीं पे। अब वापस से जब आगे चल कर के ब्रिटिश एरा और स्ट्रांग हुआ है ना, और 1853 के आसपास में अठारह सौ तिरपन से लेकर अठारह सौ छप्पन का फेज था। ये फेज आप जानते होंगे कि इंडिया में रेलवेज का डेवलपमेंट रहा ना, अठारह सौ तिरपन से लेके अठारह सौ छप्पन। अब ऐसा नहीं है कि उसी वक्त डेवलपमेंट हुआ, लेकिन जो मेजर, अ, जो हमारे साइट्स हैं, है ना, उसको कनेक्ट करने के लिए इन्होंने रेलवे बनाया। जैसे आप जानते होंगे मुंबई टू ठाणे रेलवे का एक्सपेरिमेंट चला था यहाँ पे, फिर इन्होंने सेंटर में इस जबलपुर से लेकर के, अ, बंगाल को जोड़ने का कोशिश किया, फिर आगरा से बंगाल को जोड़ने की कोशिश किया, फिर दिल्ली वगैरह इस रूट में भी ट्रेनें चली थी। उस समय जो भी डिसीजन था कि कहाँ कहाँ से ट्रेनें जाएंगी वो इस समय लिया गया। रीज़न क्या था कि ब्रिटिश जो शासन है वो यहाँ तक बहुत स्ट्रांग हो गया था, ठीक है, और वो चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में मिनरल्स और जो हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है, राइस वगैरह है, ये सब चीज़ों को पोर्ट तक आसानी से लेकर के जाया जाए, इसलिए रेल लाइन बिछाते थे। ये मध्य प्रदेश के एरिया में रेल लाइन बिछाने की इनका लॉजिक था कि हम मिनरल्स काफ़ी इस एरिया में, इस एरिया में तो मिनरल्स को आसानी से कोलकाता पोर्ट तक ले जाया जा सके। आगरा से जोड़ने का उनका लॉजिक था, आगरा और ये बिहार वगैरह के एरिया से, कि ये एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को बहुत आसानी से कोलकाता पोर्ट पर ले आ जा सके, उसके बाद से ये ब्रिटेन या दूसरे अपने कॉलोनीज में ले जाए ताकि वहाँ बेचा जा सके। उसी क्रम में, उसी क्रम में ये लाहौर से लेकर के ये कराची तक, ठीक है, एक रेल लाइन बिछी थी जिसका एक छोटा सा पार्ट लाहौर से लेकर मुल्तान तक का कंस्ट्रक्शन होना था 1856 में, ठीक है, 1856 में इस फेज में यहाँ पे रेलवे का वर्क चल रहा है, ठीक है। अब आप जानते हो कि रेलवे उस समय जब बनती थी तो आज की तरह तो चीज़ें थी नहीं, तो पटरियाँ बिछ रही हैं और पटरियों को साइड में सपोर्ट देने को नीचे सपोर्ट देनी, जैसे आज के डेट में स्लीपर्स होते हैं, उस समय वो ब्रिक्स वगैरह ये सब चीज़ लगाना शुरू करते थे और पत्थर वत्थर बड़े बड़े पत्थर ये सब लगाते थे ताकि वो चले, क्योंकि उस समय का टेक्नोलॉजी तो वही अलाउ करता था, ठीक है। अब क्या हुआ कि जब इस एरिया में ये रेल लाइन का वर्क शुरू हुआ तो जाहिर सी बात है कुछ कॉन्ट्रैक्टर्स वगैरह कुछ लोगों को ठेका दिया जाता है कि आप ये सप्लाई करोगे, आप ये सप्लाई करोगे। तो वहाँ जो ब्रिक सप्लाइंग का जिनको वर्क मिला तो वो ब्रिक क्या करते थे, वो यही आज की जो हड़प्पा, जिसको हम हड़प्पा बोलते हैं ना, उस साइड से जा करके वहाँ से लेकर के वो आने लगे, ठीक है। उनको उस समय ब्रिक रॉबर्स का नाम दे दिया गया आगे चल करके, लेकिन वो जो, जो भी ईंटें हैं वो वहाँ से निकालते चले गए और उन्होंने एक बहुत बड़ा एरिया हड़प्पा का डिस्ट्रॉय कर दिया इस चक्कर में, ठीक है। लेकिन जब बाद में रेलवेज की इंजीनियर्स की नज़र पड़ी कि इतना फास्ट, इतना क्विक और इतना अच्छा, मतलब क्वालिटी में अच्छे ईंटों को ये ला कहाँ से रही इतने जल्दी, आई मीन जो नई ईंटें बनती हैं तो उसका आप शेप समझ सकते हो, उसकी वो फ्रेशनेस आप समझ सकते हो कितना फ्रेश है। तो इस तरीके से अचानक से मतलब आउट ऑफ नो वेयर हड़प्पा की डिस्कवरी हुई और ये जो रेलवे रेलवेज के इंजीनियर थे ये वहाँ पे साइट पे पहुँचे और इन्होंने देखा कि यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्रिक्स हैं और इन्होंने फाइनली यहाँ बोला कि ये एक एंशिएंट सिटी हो सकती है जो कि, अ, मिट्टी के अंदर में दब गई है, ठीक है, यहाँ से। लेकिन अगेन इसका वास्टनेस, ये कितनी बड़ी सिटी है, कितनी बड़ी साइट है, इसका अंदाज़ा किसी को नहीं था। धीरे धीरे आगे चल कर जो एक्सकवेशन शुरू हुआ अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा, इन्होंने यहाँ पे जो मेजर एक, अ, रिसर्च था वो किया, वो लगभग एटीन अठारह सौ बहत्तर से लेके अठारह सौ तिहत्तर, ये एक साल में अलेक्जेंडर कनिंघम, है ना, आपको याद होगा अलेक्जेंडर कनिंघम, इन्होंने ही आपको एएसआई की स्थापना की थी, काफ़ी इंटरेस्ट रखते थे आर्कियोलॉजी वगैरह में, इन्होंने याद की। अगेन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नेम नहीं है क्योंकि इनका नाम तो हर जगह जुड़ जाएगा, ठीक है। ये इंटरेस्ट ले इन्हों ये भी गए और ऐसा भी नहीं कि इन्होंने बहुत ज़्यादा रिसर्च किया, ये बस गए और इन्होंने मेजर मतलब ऊपर ऊपर से इन्होंने रिसर्च वगैरह किया, लेकिन बहुत डेप्थ में नहीं कूदे। उसके बाद जा कर के धीरे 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 यहाँ पे हड़प्पा में खुदाई चलती रही और आर्टिफैक्ट सील्स वगैरह, अच्छा यहाँ पे इनको सील्स वगैरह काफ़ी मिले, सील्स मिले, ये मिले, तो इन्होंने भी नोट किया। लेकिन क्या था कि उसके बाद में एक फेज आया, आप याद रखिएगा हिस्ट्री में एक बहुत इंपॉर्टेंट फेज है 1892 का फेज, अठारह सौ बानवे का फेज है, ठीक है। इसको जिसको हम लोग बक क्राइसिस बोलते हैं, बक क्राइसिस।
ये क्या था, ये एक, इनका नाम था एडवर्ड बक, ये याद रखना एडवर्ड बक है ना, ये एएसआई के हेड बने और इन्होंने बोला कि यार ये रिसर्च वगैरह में कोई फ़ायदा नहीं है, और इन्होंने एएसआई का बजट को बहुत कट कर दिया, ठीक है। और जो भी ASI archaeological survey of India जो भी रिसर्च करती थी लगभग उसको रोक दिया। इस कारण से फिर जो रिसर्च थोड़ा बहुत चलता था वो बंद हो गया बिल्कुल। लेकिन फिर उसके बाद धीरे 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 लोगों को वापस, अच्छा इस फेज में फिर क्या हुआ, वो जो बुद्धिज्म को लेके हमने आपको बताया ना, बुद्धिज्म को लेकर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च होता था, फिर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और रिसर्च में बाहर आ गई बुद्धिज्म से रिलेटेड, तब जाकर के वापस से लोगों को लगा कि नहीं कि इसको खोज करके निकालना चाहिए कल्चर का, और वो कहीं केवल भारत की कल्चर नहीं है, वो कहीं ना कहीं विश्व की कल्चर है। तब जाकर के वापस रिसर्च में एक जान आई और लोग रिसर्च करना शुरू किए, ठीक है। ये ब्रक बक क्राइसिस याद रखना, ये क्या है, ये किससे संबंधित है, तो जो आर्कियोलॉजी में जो डिक्लाइन का फेज आया उसी को हम बक क्राइसिस कहते हैं, ठीक है। अब हुआ क्या कि जब डिस्कवरी हुई तो एक बहुत अच्छी सिटी सामने आती चली गई, लोग और खुदाई करते चले गए और चीज़ें बाहर निकलती चली गई। उसके बाद फाइनली 1921 का फेज आता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, 1921 का फेज आता है। इस वक्त एक हमारे बहुत अच्छे आर्कियोलॉजी जिनका नाम था दयाराम साहनी, दयाराम साहनी, इन्होंने फुल प्रूफ तौर पे हड़प्पा का एक्सकवेशन किया और उसके बाद जो हड़प्पा की खोज, जो हम फुल क्रेडिट देते हैं कि हड़प्पा को किसने खोजा, वो दयाराम साहनी को देते हैं। 1921 में इन्होंने हड़प्पा को एक बहुत एंशिएंट सिटी के रूप में डिक्लेयर किया और जो भी आर्टिफैक्ट्स थे वो बाहर लेकर के आए। क्या हम लोग अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो इस चीज़ में डिस्कस, आप ये बगल में आप इमेज देखो, ये एक हड़प्पा की सिटी है और इस तरीके का शहर बिल्कुल खुदाई के बाद निकल करके आए, बिल्कुल इस तरीके का जो आप इमेज में देख रहे हो। आप ईंटों को देखें, ये आज का ईंट या उससे भी अच्छा शेप में बड़ा, इस तरीके का पैसेज, बहुत अच्छा पैसेज। और देखो आप घर किस तरीके से बने हुए, खिड़कियां भी हैं, गेट्स भी हैं, ऊंचाई पे बने हुए, इस तरीके का एक मॉडर्न अर्बन कल्चर निकल करके आया, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फैक्ट के रूप में दो तीन चीज़ें देखते हैं, फिर हम डिस्कस करेंगे। The Indus Valley Civilization was an ancient civilization thriving along the Indus River and the Ghaggar Hakra River. ये बहुत इंपॉर्टेंट, हम लोग आगे बात करेंगे इसके ऊपर में। ये घग्गर हाकरा रिवर और सिंधु घाटी के बीच का एरिया है, now in Pakistan, north of India. Among other name of the civilization, Harappan civilization और reference to first excavated site of India, ठीक है। क्यों हड़प्पा कहते हैं? क्योंकि जो सबसे पहली साइट निकली थी वो हड़प्पा की ही थी, जो कि रावी नदी के तट पर है, मोंटगोमरी डिस्ट्रिक्ट, साहिवाल, हमने अभी आपसे बताया। An alternative term of this culture is Saraswati Sindhu civilization, Indo Saraswati civilization, Saraswati. हालांकि ये टर्म बहुत प्रचलित नहीं है, ठीक है। Based on the fact that the most of the Indus Valley sites have been found along the Ghaggar Hakra. हमने बताया ना कि पहले इंडस के अलोंग साइट्स मिली, फिर धीरे धीरे शिफ्ट करेगी। पेपर में ये चीज़ नहीं पूछा जाएगा, आपके नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट है।
Dayaram Sahni, Rai Bahadur Dayaram Sahni first discovered Harappa on Ravi in 1921 this is one marks, this is 100% one marks, है ना। और R D Bennett discovered the Mohenjodaro और mount of the dead in 1922, ठीक है, याद रखना, ये दूसरा मार्क्स आपका, ये फैक्ट है, डिस्कस करेंगे। मोहनजोदारो तो बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, हम मोहनजोदारो की छोटी छोटी चीज़ों भी डिस्कस करेंगे। और सर जॉन मार्शल, ये इस समय एएसआई के हेड हुआ करते थे इसी फेज में, जिन्होंने इस चीज़ को बहुत प्रेरित किया, ठीक है। मॉर्टाइमर व्हीलर भी आएंगे जो बहुत प्रेरित करेंगे, उनके टर्म में बहुत रिसर्च होगा, लेकिन जॉन मार्शल, तो ये जो, ये जो फैक्ट वाला फेज है, ये आपको लगभग दो मार्क या तीन मार्क्स आपके पेपर के लिए बना सकता है, यहाँ से क्वेश्चन निकल करके आती है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों हो गया, INDUS VALLEY CIVILISATION के इम्पोर्टेंस इतना ज़्यादा इसलिए हो गया कि जब रिसर्च होती चली गई, धीरे धीरे बहुत सारी साइट निकलती चली गई। हड़प्पा की साइट की डिस्कवरी हुई, राखीगढ़ी की साइट की डिस्कवरी हुई, गनेरी वाला डिस्कवर हुआ, मोहनजोदारो डिस्कवर हुआ, साउथ गई डिस्कवर हुआ, सूत का गेंडुआ। आप जब अभी हमने बोला ना Ghaggar Hakra, this is Ghaggar Hakra river, ये पूरा जो ये जो एरिया है ये घग्गर हाकरा, यहाँ पे सिंधु है, चेनाब है, झेलम है, रावी है, सतलज है, व्यास है, उसके बाद में घग्गर हाकरा रिवर भी यहाँ पर है, जो कि आगे चल कर के कुछ लोगों ने कहा कि यही सरस्वती है, जो सरस्वती रिवर जो है हम जिसको लुप्त कहते हैं या ऐसा कहते हैं कि सरस्वती, अ, जलमग्न हो गई, विलुप्त हो गई और फिर त्रिवे-, त्रिवेणी संगम में चली गई, इलाहाबाद के साथ में त्रिवेणी में तीसरी नदी गंगा यमुना के साथ में सरस्वती निकलती, हमने ऐसा मान लिया। पर जो, अ, आर्टिफैक्ट जो प्रूफ करते हैं, जो आर्कियोलॉजी प्रूफ करती है, वो यही कहती है कहीं ना कहीं कि जो घग्गर हाकरा नदी है वही, अ, सरस्वती है। हम लोग भी इसमें भी देखेंगे, बहुत चीज़ें आएंगी। तो हो क्या रहा है कि ये जो साइट है इसकी फीचर क्या है कि ये यहाँ के जो लोग हैं वो ट्रेड करते हैं, व्यापार करते हैं। तो ये सभ्यता इतनी ज़्यादा मैच्योर है कि ये व्यापार करती है। आप जानते हो व्यापार मॉडर्न चीज़ है, मतलब पहले के हम चीज़ों को देखें तो भाई लोगों के पास में खाने को भी साधन नहीं, चीज़ें नहीं, लेकिन ये कल्चर इतना इंपॉर्टेंट और ये अपने में इतना डेवलप हो चुका था, ये ट्रेड करती थी। कैसे प्रूफ? ये, ये जो मेसोपोटामिया और ये सब चीज़ का एरिया है ना, ये वाला पूरा फेज पर्शिया मेसोपोटामिया के एरिया, यहाँ से कुछ सील्स मिले, ठीक है। और वैसे ही सील्स मतलब मुहर, हम लोग आगे देखेंगे इमेजेस में आएगा सील्स, है ना। जो सील्स मिले, मुहर मिले, वो इस तरीके के समझ लो निशान और हाथी गोरे, वो इमेज देखेंगे भी। यहाँ मेसोपोटामिया से कुछ सील मिले, वैसे ही सील जो कि पूरे INDUS VALLEY CIVILISATION मिले, ठीक है। अब वो सील का जो लोग आकलन लगाते हैं वो कहते हैं कि वो अलग-अलग टाइप के, या कुछ कहते हैं कि सिक्कों के रूप में यूज होते थे, टेराकोटा के सील्स थे खासकर। टेराकोटा मतलब जो, अ, मिट्टी के पकाए हुए सील्स होते हैं, वैसे मिले कि ये टेराकोटा के सील्स हो सकते हैं, या फिर वो एक पहचान हुआ करती थी कि भाई ये हड़प्पा से आ रही है या मोहनजोदारो से आ रही है या, या इस कल्चर से या इस एरिया से यहाँ पर आ रही है। हड़प्पा इसलिए बोला जाता है कि हड़प्पा जो है इनमें से सबसे सबसे पहला डिस्कवर्ड सिटी था, ठीक है, और सबसे इम्पोर्टेंट सिटी भी हड़प्पा था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ट्रेड का आप जब बात देखो तो देखो यहाँ पे कुछ कुछ ऐसी भी साइट्स यहाँ पर हैं जो कि यहाँ यहाँ पे आप देखो कि लोथल है, एक हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे चल लोथल, जो कि अपने में एक पोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे एक पोर्ट भी है इनके पास में, और जो चीज़ें हैं यहाँ से वो पोर्ट पे आ रही हैं, फिर वो नाव के रास्ते यहाँ से ये ये दिलमन है, दिलमन सभ्यता, ये पुरानी जो बहरीन की सभ्यता है वो है कहीं ना कहीं, उसके रास्ते ये पर्शियन गल्फ गल्फ के रास्ते वो चीज़ें मेसोपोटामिया तक पहुँच रही है, ठीक है। हालाँकि एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी ध्यान में रखना है कि जो हड़प्पन पीपल हैं, हमने जैसे लास्ट क्लास में बात किया था कि यहाँ पर एक साइट मिलता था हमको मेहरगढ़, याद होगा ना, आप आप क्लास अगर नहीं देखे तो आप देखिए, एक मेहरगढ़ साइट था जो कि नियोलिथिक साइट है, वहाँ पे हमको एग्रीकल्चर के बहुत सारे प्रूफ मिले, लेकिन उस फेज में मेहरगढ़ के अलावा और कुछ आसपास में मेरे को देखने को नहीं मिला कुछ भी एरिया में। लेकिन आगे चल कर के आखिर इतना पॉपुलेशन कैसे आ गया, तो रिसर्चर्स का कहना है, आर्कियोलॉजिस्ट का कहना है कि मेहरगढ़, सॉरी, ये मेसोपोटामिया के ही लोग थे, मेसोपोटामिया के ही लोग थे, या मेसोपोटामिया में भी सुमेरियन पीपल्स थे, सुमेर के ही लोग थे, जो इस एरिया की तरफ अट्रैक्ट होते चले गए। यहाँ की एग्रीकल्चर और यहाँ की रिच डाइवर्सिटी जो भी उस वक्त रहेगी उससे अट्रैक्ट होते चले गए, और धीरे धीरे ये लोग भी यहाँ पे आते चले गए और यहीं पे सेटल होते चले गए, और यहाँ के कल्चर को इन्होंने आगे बढ़ाया। लेकिन अगेन ये जो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है ये काफ़ी लंबे समय में हो रहा है। अगर हम इसके टाइमलाइन की बात करें तो जाहिर सी बात है टाइमलाइन बताना अभी बहुत मुश्किल है, क्योंकि अलग-अलग रिसर्च अलग-अलग टाइमलाइन हमको कहता है। आप एन सी ई आर टी के अगर टाइमलाइन को समझे तो वो कहता है कि थर्टी फाइव हंड्रेड बी सी का है, लेकिन अगर आप एक आई I T Kharagpur की रिसेंट रिसर्च को अगर आप कोट करें तो वो कहते हैं कि एटलीस्ट ये फिफ्टीन हंड्रेड बी सी के आसपास की साइट्स है। तो उनके अकॉर्डिंग ये दो हज़ार तीन हज़ार साल और पीछे चला जाता है। और आज के अकॉर्डिंग उन्होंने कहा है कि कहीं ना कहीं जो इंडस वैली की कल्चर है वो आज से दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस से लेकर के कहीं भी आठ हज़ार साल पुरानी, एट थाउजेंड ईयर्स ओल्ड ये कल्चर है, ये उस समय से एग्जिस्ट करती है। तो अगेन पेपर में नहीं पूछेंगे आपसे, रीज़न क्या है कि किसी को सही में पता ही नहीं कि कब से है, तो इस तरीके का डेट कभी नहीं पूछते आपसे। कौन सा डेट पूछेंगे कि हड़प्पा डिस्कवरी कब हुई, तो वो आपको याद रखना है, जिसका फुल प्रूफ हमारे पास में है, ठीक है। अब आप देखो कि इनका ट्रेड का दो रूट है, ठीक है। एक रूट जो है आपको गल्फ ऑफ पर्शिया होते हुए है, और दूसरा रूट है ये अफगानिस्तान और ये कहीं ना कहीं वो सिल्क रूट का थोड़ा सा पार्ट को ये टच करते हुए ये जा रहे हैं और इस एरिया में। तो आप देखो कि अगर यहाँ पे इतने लंबे समय या इतने लंबे रूट को ये एग्री ये सॉरी ट्रेड कर रहे हैं तो बीच में भी इस एरिया में भी बहुत सारी बहुत सारी इंपॉर्टेंट सिटीज़ रही होगी, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि कोई मतलब ये नज़दीक हो रहा है कि आप चले गए आप सामान लेकर के आ गए। और कितना इंपॉर्टेंट ट्रेड होता होगा कि लोग यहाँ से सामान को लेकर के जा रहे हैं, ठीक है। हम लोग वो भी देखेंगे कि ट्रेड क्या-क्या हो रहा है और किस तरीके से ट्रेड हो रहा है। लोथल पोर्ट हो गया, सूत्कागेंडोर का पोर्ट, इसके भी फैक्ट एंड फिगर को हम लोग अभी देखते हैं आगे चल के, ठीक है। चलो यहाँ क्या लिखा है, INDUS VALLEY CIVILIZATION gradually develop to a full fledged civilization which has been establish through a continuous sequence of strata. याद रखना ये कि कंटिन्यूअस है, मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं कि रुक गया, धीरे धीरे धीरे, जैसे आप देखो हमारा घर कैसे बनता है, पहले बेस बनता है, फिर माल ए फर्स्ट फ्लोर बनता है, सेकंड फ्लोर बनता है, फिर धीरे धीरे इस तरह से घर बनता है। उसी तरीके से यहाँ पे भी धीरे धीरे मतलब ये लोग पहले कोर एरिया डेवलप हुआ, फिर थोड़ा सा एक्सपेंशन हो गया धीरे धीरे, अदर रिवर्स देखते हुए कि हाँ भाई वहाँ भी सेटल हुआ। जैसा रिवर के अकॉर्डिंग क्यों सेटल हो रहा है आप लॉजिक समझ सकते हैं, क्योंकि एक एग्रीकल्चर बेस्ड एरिया है, ठीक है। तो ये एग्रीकल्चर करने को रिवर्स के आसपास में जा रहे हैं, जहाँ जहाँ नदियाँ हैं और सिटीज़ अपने बसा रहे हैं, बहुत अर्बन एरिया। हम लोग देखेंगे आगे चल के फीचर्स में कि इंपॉर्टेंट क्या क्या है। तो इसका भी जो फेज आया वो कहा जा रहा है प्री हड़प्पन, अर्ली हड़प्पन, फिर मैच्योर और फिर लेट हड़प्पन। मतलब जो सबसे ज़्यादा मॉडर्न हो गया वो हमारा लेट हड़प्पन का फेज हुआ, ठीक है। उसके बाद मैच्योर हड़प्पन है, जब ये फुल फ्लेज पे काम कर रहा है, ट्रेड कर रहे हैं, सोसाइटी डेवलप हो रही है, टाउन प्लानिंग बहुत अच्छा से हो रहा है, ये सब चीज़ें, ठीक है। The long term indigenous evolution of this civilization which obviously began in the periphery of the Indus Valley in the hills of Balochistan, यानी कि ये जिक्र किसकी कर रहा है, इस एरिया का जिक्र कर रहे हैं बलूचिस्तान कह के, कि इस एरिया में ये काफ़ी फ्लरिश करा। Uh, can be documented by analysis of four site which have been excavated in recent. चलो ये देखते हैं यहाँ के बारे में। मेहरगढ़ बात कर चुके हैं, ये कुछ साइट के नाम लिखे हुए हैं जो ये बता रहे हैं कि इस फेज में इस तरीके से इसका डेवलपमेंट हुआ। हम लोग यहाँ पे आ जाएँगे, कोई वहाँ बहुत चीज़ें नहीं लिखी है, ठीक है। The sequence being with the transition of nomadic herdsman. आप, आप देखो ये चीज़ हमने बात बोला ना अभी कि ऐसा नहीं है कि अचानक से लोग कहीं से आ गए या प्रकट हो गए, वो धीरे-धीरे वो ट्रैवल करते हुए आ रहे हैं और वो बलूचिस्तान के एरिया में, जो नीचे हमने बताया ना जहाँ पे ट्रेड, बलूचिस्तान के एरिया ये वाला है, ठीक है। तो आप भी जानते हो कि बलूचिस्तान के एरिया है ये वाला पूरा बलूचिस्तान के एरिया है, ठीक है। सिंध भी लगभग बलूचिस्तान का इस यहाँ पे आपको पोर्ट्स वगैरह काफ़ी है, तो जो ट्रेडर्स वगैरह वही धीरे धीरे आ रहे हैं, नोमैडिक हर्ट्समैन भी है फर्स्ट, फर्स्ट फेज में, ठीक है। फिर continues with the growth of the large village in the rise of town in the Ind, फिर धीरे धीरे वो ऊपर की तरफ में गुजर रहे हैं, और वो एग्रीकल्चर सेटलमेंट करते चले, ठीक है। Lead to the emergence of the great cities third phase. उसके बाद में जो सिटी है वो अपने में, जैसे आज हमारा मेट्रो सिटीज़ है ना, मुंबई है, कलकत्ता है, ये सब सिटीज़ है, वो कैसे ग्रो होती चली गई। वहाँ पहले कुछ कोर इंडस्ट्रीज लगी, कुछ चीज़ें लगी और फिर धीरे धीरे सब लोग वहाँ सेटल होने चाहिए। उसी तरीके से मोहनजोदारो है, हड़प्पा है, राखीगढ़ी है, धोलावीरा है, ये सब जो कुछ साइट्स हैं ये इसी तरीके से डेवलप होती चली गई। लोग यहाँ पे बड़े सिटी के नाम पे आते रहते चले गए, ठीक है। और सॉरी, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखो कि जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं उनमें से ये बता रहे हैं कि मेडिटेरेनियन लोग, यानी कि जो हमने अभी बोला क्या कि ये वाले फिर इधर के लोग मेडिटेरेनियन का पार्ट हुआ ये वाला, ये ये हालांकि ये पूरा ये मेडिटेरेनियन का पार्ट हुआ, इस पार्ट से लोग यहाँ पर आ रहे रहने को, ठीक है। उसके बाद प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई पीपल भी हैं। आप लास्ट लेक्चर को रेफर करो, लेक्चर टू को हम हमने जब बात किया था वहाँ पे प्रोटो ऑस्ट्रेलियंस की बात की थी, जो कि जो कि ऐसे लोग हैं, जब लास्ट लेक्चर आप रेफर करो आप समझ जाओगे कि जो कि आज के डेट में ईस्टर्न पार्ट में ज़्यादा रहते हैं और जो मुंडारी लैंग्वेज वगैरह बोलते हैं, याद रखना ये चीज़, प्रोटो ऑस्ट्रेलिया में मुंडारी लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है। मुंडारी या मुंडा, और वो आज की ट्राइबल जो सेटलमेंट है झारखंड और छोटा नागपुर के एरिया का, वो वाले लोग ही प्रोटो ऑस्ट्रेलिया। वैसे भी यहाँ पे काफ़ी लोग पाए गए, ठीक है। मंगोलाइट्स है यानी कि ऊपर है ना, मंगोलिया के आसपास के लोग, और एन एल्पाइंस मतलब वो पूरे ठंडे वाले एरिया के लोग, वैसे वैसे सब तरीके के लोग यहाँ पर आते चले गए। रीजन क्या? अट्रैक्शन। इंडस देखो उस उस फेज में आपको ज़िंदगी जीना ही सबसे बड़ी बात है। आप आप जी रहे हो वही बहुत बड़ी बात है। और जीने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, वो है फूड और एग्रीकल्चर, ठीक है। और धीरे धीरे जब सब ट्रेड हो रहा है, व्यापार, और लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं, देखो लोग कलकत्ता, बॉम्बे, दिल्ली क्यों जाते हैं? कि उनको लगता है यार यहाँ कुछ नहीं गांव में कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे कुछ भी करके जी लेंगे, क्योंकि वहाँ पे आपके पास करने काम है करने को, है ना। दिल्ली में आप जाओगे तो आप कुछ भी करके दस पंद्रह बीस हज़ार रुपये तो कमा ही लोगे। तो आपका ज़िंदगी जो घर में या गांव में बेकार पड़ा है, आपको लगता है कि वहाँ पे कुछ कर, उसी तरीके से वो उस समय के लोगों को ऐसा फील होता था कि अगर चलो यहाँ तो हमारे पास में एग्रीकल्चर करने को कुछ नहीं है, कितने दिन तक हंटिंग गैदरिंग करेंगे या जानवर मार के खाते रहेंगे, तो चलो उस तरफ ही चलते हैं, वहाँ एग्रीकल्चर हो सकता है, वहाँ अनाज बहुत है। तो वहाँ जब सरप्लस होती तभी तो ट्रेड होता है। अगर आपके आपके पास सौ लोग हैं और सौ के जी अनाज है तो आप थोड़ी बेचने चले जाओगे। आपके पास में सौ सौ लोग हैं और हज़ार के जी अनाज है और फिर आप टाइमली प्रोडक्शन करते रहे तब तो आप बेचोगे ना एक्स्ट्रा, जो जो जितना आपको अभी यूज नहीं है। और अनाज का ही तो ट्रेड हो रहा है उस ज़माने में, सबसे ज़्यादा जो ट्रेड हो रहा है वो अनाज का ही ट्रेड हो रहा है, ठीक है। फिर अनाज के बाद जब आप दूसरी चीज़ों पे आएंगे तो हम लोग देखेंगे ट्रेड तो बहुत चीज़ों का हो रहा है, लेकिन जो मेजर ट्रेड है वो अनाज का हो रहा है, ठीक है। चलो अब इसका जोग्राफिकल एक्सटेंट ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था, ठीक है। तो हमने भी आपको बात किया ना कि जो सबसे नॉर्थ मोस्ट साइट है उसका नाम है मांडा, अच्छा यहाँ लिखा हुआ भी है, वो भी हम लोग डिस्कस कर ही लेते हैं, यहाँ लिखा ही हुआ है तो क्यों लिखना। Covered part of Punjab, Sindh, Balochistan, Gujarat, Rajasthan, some part of western UP. थोड़ा सा ये आलमगीरपुर का एरिया यहाँ तक आता है। ये कहता है कि मांडा इन जम्मू, ठीक है, याद रखना पेपर के लिए एक marks question. So Daimabad in the south. अब दाइमाबाद यहाँ पे है लगभग, दाइमाबाद लास्ट लेक्चर में हमने दाइमाबाद के बारे में काफ़ी डिस्कशन किया। ये दाइमाबाद जो है ये कंजक्शन है, है ना, नियोलिथिक से लेकर के आगे तक, कॉपर यानी कि ब्रॉन्ज एज, INDUS VALLEY CIVILISATION तो ब्रॉन्ज एज ही है, ये तो हम लोग बात कर लेते हैं अभी आगे। लेकिन दाइमाबाद जो है ये ब्रॉन्ज कल्चर भी यहाँ पे पाया जाता है और उसके पहले का भी मतलब प्री हिस्टोरिक कल्चर भी यहाँ पे पाया जाता है, जिसको यहाँ पे जोरवे कल्चर बोला जाता था। याद रखना ये जोरवे बहुत इंपॉर्टेंट पेपर में आ जाता है कि जोरवे का नाम जब ले कौन सी साइट आएगी, दाइमाबाद आएगी। इंडस वैली में भी सबसे नीचे वाली साइट जो है वो दाइमाबाद ही आएगी, क्योंकि यहाँ से ब्रोंज के स्ट्रक्चर्स मिले हैं। यहाँ पे एक कार्ट मिलता है, हॉर्स कार्ट, जो कि ब्रोंज का बना है, जो कि INDUS VALLEY CIVILISATION के बाकी कार्ट से और डिजाइन से मैच करता है। इसलिए दाइमाबाद को भी कहा जा सकता है कि INDUS VALLEY CIVILISATION का सबसे लोअर मोस्ट सिटी हो सकता है। और ये भी कुछ लोग कहते हैं कि हो सकता है कि ट्रेड के रूप में, व्यापार के रूप में चीज़ें यहाँ से यहाँ चली गई हो, लेकिन दाइमाबाद में उस तरीके का सेटलमेंट नहीं मिलता जैसा, जैसा टाउन प्लानिंग आपको, अ, रेस्ट ऑफ द सिटीज़ में मिलता है इंडस वैली की, उस तरीके का दाइमाबाद में नहीं मिलता है, ठीक है। इसलिए इसको कहा जा सकता है कि बस ये हो सकता है कि ट्रेड के रूप में वहाँ पे रहा हो, क्योंकि जोरवे कल्चर लंबे समय से आई है और ये परवरा नदी के साइड में आपको पता ही होगा ये चीज़, हमने लास्ट, अ, क्लास में बात कर लिया था, आपने नहीं देखा तो आप जाकर जरूर देखिए, कंटिन्यूस देखिए, तब आप समझ पाएँगे, पेपर में अच्छे स्कोर भी कर पाएँगे, ठीक है। फ्रॉम आलमगीरपुर, ये हिंडन नदी के किनारे पर है, ठीक है, लगभग यहाँ पे दिल्ली के बहुत दूर, मतलब बहुत दूर तो नहीं, लेकिन दिल्ली के आसपास में यहाँ पर लगभग कहीं आलमगीरपुर है, याद रखना है आपको, मैप ऐसा लोकेट करने देगा आलमगीरपुर, ठीक है, वेस्टर्न यूपी। एंड सूत का गेंडोर in Balochistan in the west, इस एरिया में यहाँ पे कहीं सूत का गेंडोर है। ये बुक्स में लिखा हुआ है, हमको यही मानना है, यही हमारा ज्योग्राफिकल एक्सटेंट, और ये बहुत बड़ा है। अब भारत का एक चौथाई इतना बड़ा एरिया है, ठीक है, इतने बड़े में लोग रहते थे। यहाँ कुछ मेजर साइट के बारे में लिखा हुआ है, हड़प्पा जो कि रावी रिवर पे है, मोहनजोदारो जो कि सिंधु रिवर पे, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है मोहनजोदारो, बिल्कुल सिंधु रिवर पर है। चान्होदारो जो सिंधु रिवर पे है। इन इंडिया के मेजर साइट्स है लोथल, हम लोग डिस्कस करेंगे, रंगपुर पंजाब में है, सुतकोटा गुजरात में है, कालीबंगन राजस्थान में, बनवाली जो हिसार में है, आलमगीरपुर वेस्ट पे। देखो यहाँ से एक मार्क्स आ जाएगा, सिंपल पूछ देते हैं कि ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है, ठीक है। अभी हम लोग सब डिस्कस करेंगे, ये सारी साइट हम लोग कवर करेंगे, डिटेल में कवर करेंगे। अभी आप नोट मेकिंग कर रहे हो तो रोक करके इसको लिख लेना कि कौन सी साइट कहाँ है, ये रट्टा मार लेना याद, और जब हम लोग समझेंगे तो भी आपको याद हो जाएगा। The largest and the latest site in the India is Dholavira in Gujarat, ठीक है।
इसकी डिस्कवरी है जे जे पी जोशी और आर एस बिष्ट ने की थी। कभी कभी पूछ सकते हैं, लेकिन यार इतना भी याद कर पाओगे नहीं तो छोड़ सकते हो, ठीक है। लेकिन लार्जेस्ट साइट जो है वो धौलावीरा था। आज के डेट में इसको रिप्लेस करके आपको जो साइट बन गया उसका नाम है राखीगढ़ी, ठीक है। राखीगढ़ी में कंटिन्यूअस रिसर्च होता चला गया, कंटिन्यूअस एक्सकवेशन होता चला गया और ये एरिया और एक्सपेंड करता चला गया। और आज की डेट में राखीगढ़ी जो है वो सबसे बड़ी फर्स्ट नंबर पे आती है लार्जेस्ट साइट में। दो नंबर पे धौलावीरा आती है, तीन नंबर पे आपको हड़प्पा आती है, फिर आपके सामने मोहनजोदारो आता है यहाँ पे, ठीक है। अब ये भी हो सकता है कि हड़प्पा के ऊपर में अगर पाकिस्तान की गवर्नमेंट का मूड हो जाए कि नहीं मेरे को और रिसर्च करना है, वो और खुदाई करती है, तो हो सकता है हड़प्पा कल को बड़ा हो जाए। तो ये एक्सकवेशन का पार्ट है। आज की डेट में राखीगढ़ी यदि बिगेस्ट साइट, ये एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है जो कि हमारे हरियाणा में, ठीक है। चलो, तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो सबसे इम्पोर्टेंट है, याद रखना कि आपसे अगर कोई पूछता है INDUS VALLEY CIVILISATION क्यों आखिर सबसे अलग है, तो वो है इनकी टाउन प्लानिंग, ठीक है। आप अगर टाउन प्लानिंग देखें, अगर आप इस इमेज में भी देखें, आप देखोगे कि यहाँ पे एक स्ट्रक्चर है और वेल फॉर्म स्ट्रक्चर है। आज के गांवों की तरह नहीं है कि किधर भी ज़मीन मिला घर बना दिया, फिर जिधर भी नाली मिला उधर नाली निकाल दिया, उसने हमारा ज़मीन ले लिया, इसने तुम्हारा ज़मीन ले लिया, इस तरीके का नहीं है। आप देखो तो बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड वे में, आप यहाँ भी देखो तो आपको लगेगा यार कुछ पैटर्न पे बना हुआ है। हम बात कर रहे हैं आज से 3500 साल पहले एटलीस्ट, सॉरी 20 यानी कि आज से 5500 साल पुरानी, ये 5500 साल पुराने स्ट्रक्चर्स हैं। इन्हों, इन्होंने बिल्कुल देखो, आप कुछ भी देखो आपको पैटर्न दिखेगा। यहाँ भी देखो स्क्वायर फॉर्म, ये एरियल व्यू है, ये देखो, ये, ये ग्रेट बात है मोहनजोदारो का एरियल फॉर्म, एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में है। अगेन एक फॉर्म है, एक पैटर्न दिखेगा आपको, ऐसा नहीं है हौच पौच नहीं है बिल्कुल। यही इसके सबसे यूनिक फीचर है कि यहाँ पे जो टाउन थे वो प्लांट थे। आप इस चीज़ को देखो, आप ये इमेज देखो, आप ये हड़प्पा का इमेज यहाँ पे इनको ड्रॉ किया गया है, ये यहाँ पे सुंदर हुए दिखाया गया है। और ये देखो आप इंट्रेंस, मतलब इन्होंने इस सिटी को बिल्कुल तरीके से बसाया, प्लान्ड। ऐसा नहीं है कि यहाँ रहते चले गए और फिर आगे चल के जो होता चला गया लोग बगल पे बगल, नहीं, ये डिस्टिंक्ट इन्होंने पहले से डिसाइड किया था कि हम इस तरीके से रहेंगे। और देखो बिल्कुल शहर के बीचों बीच में यहाँ पे एक क्या है आपके पास में, जैसे आज चौक होता उस तरीके का एक जंक्शन है, अलग अलग रास्ते हैं, इधर से भी आप एंटर ले सकते हो, इधर से भी सिटी में आ सकते हो, ये भी घुसने का रास्ता है, इसके अलावा नहीं आ सकते हैं। तो क्या कहा गया, वाल्ड सिटी। क्यों इस, इस वाल, ये जो पूरा जो आप ये फोर्टिफिकेशन करने का दो कारण बताया गया, या तो अगेन गेसिंग था ये, या तो इनको अटैक्स का फियर था कि इनके ऊपर अटैक होता हो, वार होता हो, लेकिन इसके, इसको बैक करने के लिए प्रूफ्स नहीं है, इसको बैक करने के ज़्यादा प्रूफ नहीं है, क्योंकि जब अटैक और वार होता तो आपके ऊपर जब हमला होगा तो आप भी वेपन्स बनाओगे, पर वेपन्स मिले ही नहीं कहीं, कहीं भी वेपन्स नहीं मिले इस एरिया में, ठीक है। वेपन मिले भी हैं तो बहुत ऐसे वेपन मिले हैं जो कि जानवर वगैरह से लड़ने के लिए काम आते रहे। लेकिन अगेन देखो आप प्लानिंग, इन्होंने प्रॉपर गेट डिजाइन करा ऐसा। और ये जो प्लानिंग है ये आप मतलब ऐसा नहीं होता कि यहाँ से शहर बसना शुरू हुआ धीरे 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 तो प्लानिंग करते, नहीं, ये पहले प्लानिंग और फिर ये। तो इन्होंने पहले प्लानिंग किया लोअर सिटी का। आप देखो पहले लोअर सिटी बना जहाँ पे आम जनता रहे, जो कि आसपास के एरिया में जाकर के एग्रीकल्चर हो, और ये अपर सिटी है ये और भी फोर्टिफाइड है और ये ज़्यादा मजबूत तरीके से देखो आप यहाँ एंट्रेंस बनी है यहाँ पे, है ना। तो इससे क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे इन्होंने लिखा ना कैटल बाजार है, मार्केट स्क्वायर है ये एरिया, ठीक है। तो ये, ये जो पूरा ऊपर के एरिया, यहाँ पे ऐसा कहा जा सकता है कि पुरोहित रहते हो, या आपके राजा हो तो राजा रहते हो, या फौज हो तो फौज रहती हो, ठीक है। अगेन पता नहीं है किसी को कि एग्जैक्टली क्या रहता है, क्योंकि कोई लिखित चीज़ें है नहीं हमारे पास में। एक्सकावेशन में ये चीज़ें सामने आई, बस हमने मान लिया। हालांकि ये एक इमेज बनाया हुआ है, ठीक है, ये, ये ध्यान रहे, ये फोटो नहीं है, ये इमेज बनाया गया है कि इस तरीके का कुछ ऐसा होता दिखता होगा मोहनजोदारो का शहर, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग दो तीन फैक्ट को देखें जो कि पेपर के लिए काम के हैं। The Indus valley were primarily urban people, याद रखना ये अर्बन पीपल है, ठीक है। अर्बन का मतलब शहरी लोग, बिल्कुल शहर के रूप में बसा हुआ है। शहर क्यों, मतलब जो चीज़ें चाहिए वो चीज़ें हैं। एक मार्केट है जहाँ आप अनाज बेच सको, एक रहने का एरिया वहाँ आप रह सको, एक एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया है, आई मीन जो हमने बोला अपर सिटी है ना, सिटाडेल का एरिया, वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया हो सकता है, वहाँ पुजारी रहते हो, प्रीस्ट रहते हो, सोसाइटी के आ, पैसे वाले लोग भी हो सकता है कि हो तो वो रहते हो, या बिजनेसमैन, बड़े बड़े बिजनेसमैन रहते हो, ठीक है, डिसीजन मेकर्स रहते हो, ठीक है। Elaborate town planning following the grid system, तो याद रखिएगा कि इनका जो पैटर्न था कैसा ग्रिड है ना, ये सब ग्रिड ही बना हुआ है, ये ग्रिड बोलते हैं इस चीज़ को, ठीक है। Roads were well cut dividing town into large rectangular, हमने देखा ना बिल्कुल रोड एकदम बराबर कट कर रहे हैं एक दूसरे को, यहाँ भी रोड है कट कर एक दूसरे को, ठीक है, 90 डिग्री पे कट करते हैं। Lamp post at interval indicated the existence of history. अब देखो यार इसको कैसे प्रूफ किया जाता पता नहीं, पर किताबों में तो लिखा है कि लैम्प पोस्ट वगैरह भी थे, अगर ध्यान में रखना, यानी कि हो सकता है कि कुछ लाइट हो। अच्छा हाँ, यहाँ पे ऑयल था, तेल था इनके पास में, ये सरसों का तेल और सीसम ऑयल है ना, तिल का तेल, ये निकालते थे, इसको ये लोग कहते थे इलू, ये याद रखना है ना, इलू।
तभी इससे आगे चल करके ऑयल शब्द बन गया, इलू। ये सिंधु घाटी सभ्यता की देन है कहीं ना कहीं। अदर कल्चर्स में भी तेल एग्जिस्ट करते थे, लेकिन यहाँ पे तो लाइट वगैरह, दिए वगैरह काफ़ी मिले हैं, तो हो सकता है कि उसका इस्तेमाल करके ही रात में स्ट्रीट लाइटिंग करते हुए, तो याद रखना। तो आप सोचो कि प्लानिंग है ना, इसको प्लानिंग कहा जाएगा, वो सब कुछ सोच कर। Flanking the street lanes by lane they plan, देखो नौ फीट और चौंतीस, ठीक है, याद रख लेना, कुछ नहीं है। बर्न ब्रिक्स, ये पूरा जो भी है ना बिल्कुल बर्न ब्रिक, आज की तरह वैसी ईंटें हैं वहाँ पर। Good quality were use of building material except in Rangpur and Kalibangan, ठीक है, रंगपुर और कालीबंगन में ऐसा नहीं, और बनवाली में भी, बनवाली में भी आप देखोगे आगे चल के, इस साइट में भी हम लोग आगे बात करेंगे, इस साइट में भी कुछ बहुत बहुत अच्छे में प्लांट वे में नहीं मिलेंगे, ठीक है। रंगपुर कालीबंगन याद नहीं रखने की आवश्यकता, इतना भी फैक्ट कोई नहीं जाता है एग्जाम में। Elsewhere in the contemporary world, mud bricks were used, no pottery kiln was allowed to build within the fort walls, ठीक है, कुछ नहीं। Houses were often only two more, अच्छा देखो ये दो मंजिला है घर, अब ये दो मंजिला घर बना रहे हैं ना। अब देखोगे कि आज भी गांव के एरिया में है ना दो मंजिला मकान नहीं बनते, गांव के एरिया में एक मंजिला या मड हाउस बना करके लोग रह लेते हैं, लेकिन इस फेज में, इस कल्चर में आपको दो मंजिला मकान भी देखने मिलेंगे। अलग अलग साइजें हैं सब चीज़ के ऊपर में। और ये भी एक चीज़ दिखती है यहाँ पे कि ऑनरशिप नहीं होता, कि कोई घर का ना ऐसा ऑनरशिप नहीं है कि वो मेरा घर है तुम्हारा घर है। हमको लगता है कि हम, हमने जो इसमें देखा ना, लोग मूव भी करते थे, सिटीज़ भी चेंज करते थे, और फिर जो वैकेंट घर है वो दूसरे को भी मिल जाता था। तो काइंड ऑफ कम्युनिटी लिविंग यहाँ पे चल रही है, ठीक है। टाइल्ड बाथरूम्स वगैरह भी है। तो जो चीज़ें आप देख रहे हो वही, इसलिए इसको यहाँ पे अर्बन सोसाइटी कहा गया है। Specially noteworthy among every house had own well, हर घर में कुआं है, बाथरूम्स है, कोर्ट यार्ड है, ड्रेन है और किचन्स भी हैं। जो चीज़ें आज आपके पास नहीं है वो आज से पाँच हज़ार साल पहले इन लोगों के पास में थी, ठीक है। हम इस पे इमेज पे बात चुके हैं। अगेन आप देखो लगभग क्या है, कुआं वगैरह है, बाथ वगैरह, ये सब चीज़ें हैं, बहुत चीज़ें हैं, ठीक है। मतलब एक घर का ऐसा स्ट्रक्चर दिखाया गया है, है ना। सॉरी ये घर का स्ट्रक्चर नहीं दिखाया गया, ये, ये आपको ग्रेट बाथ दिखाया गया, सॉरी, क्योंकि ये स्ट्रक्चर ग्रेट बाथ की तरह है। तो ग्रेट बाथ में यहाँ पे कुआं भी दिखा है। ये ग्रेट बाथ हम लोग आगे चल के मोहनजोदारो का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, डिस्कस करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उसका स्ट्रक्चर इस तरीके से। और यहाँ पे चेंजिंग रूम भी थे, ये ग्रेट बाथ के यूज क्या है नहीं हम लोग देख लेंगे अभी। चेंजिंग रूम वगैरह भी यहाँ पे थे, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा ड्रेनेज सिस्टम, मतलब हर घर के बाहर नालियाँ गुजर रही हैं, सड़कों के पहले नालियाँ नालियाँ गुजर रही हैं, घर का गंदा पानी भी जा रहा है और पीने का पानी भी आ रहा है। दो नालियाँ हैं, एक गंदे पानी को ले जाने के लिए, एक पीने के पानी के लिए भी बड़ी बड़ी साफ सुथरी नालियाँ हैं यहाँ पे। मेड ऑफ मॉर्टर लाइम, अब उस ज़माने में इनके पास में जो था जिप्सम कवर्ड इन लार्ज और ढकी हुई नालियाँ, ओपन नहीं है ना।
तो सेंस ऑफ सैनिटेशन आता है। याद रखना, आप अगर आंसर राइटिंग करते हो तो सैनिटेशन उस समय से चला आ रहा है। जो हम लोग स्वच्छ भारत आज कर रहे हैं वो उस समय से इस चीज़ को करते आ रहे हैं। हर घर के पास में अपना एक सोक पिट भी है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि सोक पिट मतलब ऐसा मेंशन्ड है, मतलब जहाँ नालियाँ नहीं हैं या नालियाँ आगे जा कर के, जैसे ये घर हर घर से पानी आ गया, आगे चल के एक बड़ा सा सोक पिट है जिसमें ये पानी सब सूखने के लिए डाला जा रहा है। दो तीन सोक पिट्स हो सकती होंगी जहाँ पे पानी को वहाँ पे जमा किया जाता है और धीरे धीरे वो ज़मीन के अंदर चली जाती है। Water into street in house drainage to the main drain, ठीक है। तो ये समझ गए ना कि ड्रेनेज सिस्टम किस तरीके से काम कर रहा है। याद रखना कि बहुत अच्छे वेल स्ट्रक्चर में, जब आप आंसर राइटिंग में इतना डिटेल में नहीं लिखना ना, well well establish drainage system आप लिख सकते हो या थोड़ा सा एग्जांपल दे सकते हो कि सोक पिट वगैरह वहाँ पे था। There special trench constructed outside every city for the rubbish to be thrown in. मतलब अब देखो सफाई के लिए इनके पास में कितनी अच्छी चीज़ें हैं कि कुछ इन्होंने डब्बा गड्ढा बना के रखा कि उसमें कचरा फेंके, फिर उस गड्ढे को भर दिया, फिर आगे चल करके दूसरा गड्ढा बनाया, इस तरीके। तो बिल्कुल सफाई ये चीज़ें भी यहाँ पे हैं। ये टाउन से डिवाइड इनटू टू पार्ट हमने बात की अभी, अपर पार्ट और सिटाडेल। याद रखना अपर पार्ट को यहाँ पे सिटाडेल यानी किला बोला जा रहा है, और दूसरा lower part citadel was an artifact platform तीस से पचास फीट ऊंचाई ऊंचाई पे। अब सिटाडेल जब बनता है तो ऐसा ही प्रोटेक्शन के लिए ही ज़्यादा होता है कि या फ्लड व्लड आ जाए तो भी प्रोटेक्शन मिल जाए, अटैक हो जाए तो भी प्रोटेक्शन मिल जाए। यहाँ पे enclose by thick thirteen metre in Harappa brick wall, ठीक है। अभी अगेन इसका कुछ पता नहीं है यार कि ये क्यों इस्तेमाल में आता था, बस हम लोग का एजम्पशन ही है। अब देखो ये जल प्रबंधन व्यवस्था धोलावीरा की, इसको हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। धोलावीरा जो है, आ, मैं आपको मैप में तो नहीं दिखा पाऊंगा, मैंने मैप अभी उसका रखा नहीं है, लेकिन धोलावीरा जो है वो बहुत ही यूनिक जगह पे आज के डेट में सिचुएटेड है, जो कि जब गुजरात की बात करो ना तो ये वाला एरिया जो है गुजरात का, ये कच्छ का एरिया है, ठीक है, जिसको हम लोग वाइट डेजर्ट भी बोलते हैं। इस पूरे कच्छ के एरिया में बीचों बीच सब तरफ कच्छ, देखो कच्छ का यहाँ क्या होता है, यहाँ पे समंदर का जो पानी है ना वो इंटर कर जाता है, अब पूरे एरिया को ढक देता है, तो एक बहुत लंबा वाइट डेजर्ट बनता है। वाइट डेजर्ट क्यों? क्योंकि वहाँ सॉल्ट का डिपोजिशन हो जाता है और जब पानी चला जाता है तो पूरा सफ़ेद समतल एरिया छोड़ के पीछे चली जाती है। उसके बीचों बीच में धोलावीरा का साइट है, ठीक है। और ये साइट ऐसी जगह पे लोकेटेड है जहाँ पे टेम्परेचर जो है वो काफ़ी हाई रहता था, क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के करीब, काफ़ी करीब है ये साइट, ऑलमोस्ट लगभग आप कह सकते हो उसके ऊपर में ही, तो टेम्परेचर बहुत हाई रहता है। तो आसपास की जो नदियाँ हैं ना वो सूख जाती हैं, हालांकि कच्छ का ये हाल अभी है, अगर ऐसा ही हाल उस जमाने में रहा होता तो धौलावीरा की साइट एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि नमक के बीच में कोई नहीं रह सकता। तो हम ये कह सकते हैं कि धौलावीरा के ख़त्म होने से लेकर के आज तक चीज़ें काफ़ी बदल गई और ये पानी हो सकता है कि उस वक्त नहीं आता हो, समंदर का लेवल काफ़ी नीचे रहा हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हम कर रहे हैं कि समंदर के नीचे जब धौलावीरा की साइट एग्जिस्ट करती थी तो समंदर का लेवल बहुत नीचे रहा हो। आज के डेट में समंदर का लेवल बहुत ऊपर है। हो सकता है कि ये एरिया और भी बड़ा रहा हो क्योंकि अब जलमग्न हो गया। तभी यही कारण है कि कच्छ के एरिया में पानी पूरा भर जाता है और फिर एक दो महीने के बाद में पानी पूरा चला जाता है और बिल्कुल समतल भूमि छोड़ता है और धौलावीरा बिल्कुल बिल्कुल बीच। लेकिन टेम्परेचर हाई होने के कारण धौलावीरा के एरिया में पानी की समस्या हमेशा बनी रही। तो इन्होंने क्या किया, ये इनकी साइट, ठीक है, ये इनका शहर है, ये यहाँ रहते हैं। इन्होंने अपने शहर के चारों तरफ, ठीक है, अगेन ये वाल्ड है पूरा, लेकिन उसके भी चारों तरफ इन्होंने इस तरीके का बड़ा बड़ा गड्ढा बनाया, ठीक है, और वो बिल्कुल जैसे टैंकर हम बनाते हैं ना उस तरीके का, नीचे बिल्कुल ब्रिक लगे हुए, कोई भी पानी रिसाव नहीं हो सकता, बिल्कुल फ्रेश वाटर। यहाँ पे एक नदी है जहाँ से इन्होंने इसको डाइवर्ट कर नदी के पूरे पानी को, और ये अलग-अलग स्पीड में यहाँ चली गई यहाँ तक। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे इस तरीके का पार्ट रखा, ठीक है। अब यहाँ से इन्होंने गैप निकाल दिया, फिर पानी जो है इसमें भरने के बाद में ओवरफ्लो होकर के इसमें गया, मैं थोड़ा सा लेवल नीचे, फिर इसमें भर गया तो फिर इसके बाद गया, ऐसे करते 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 पानी यह पूरा भर गया। और उसके बाद इन्होंने यहाँ पे डैम बना दिया, उसके बाद इसको इन्होंने दूसरे नदी में मिला दिया, ठीक है। अब क्या हुआ कि मान लो नदियाँ भी सूख गई, पानी खत्म हो गया, तो हमारे पास में इनफ वाटर है, मतलब हमारे पास में इतना पानी है कि हम एग्रीकल्चर भी कर पाए शायद, और पीने की तो समस्या नहीं है। तो ये दिखाता है कि ये साइंटिफिक, साइंटिफिकली बहुत मॉडर्न थे और इनकी सोच आज के वक्त से बहुत आगे थी। आज भी इस तरीके का वाटर कंजर्वेशन नहीं किया जा सकता है। तो आपको पेपर के लिए याद रखना है कि वाई धौलावीरा इज इंपॉर्टेंट, जल प्रबंधन या वाटर मैनेजमेंट धौलावीरा का यूनिक था, ठीक है। ऐसा विश्व में दूसरी जगह कहीं नहीं देखा गया, और उस ज़माने में ये सोच लाना अपने में इनको दिखाता है कि ये आज के समय से भी बहुत आगे थे, ठीक है। आप समझ गए इस चीज़ को। आप भी धौलावीरा को जाना और देखना मैप पर, आप गूगल मैप में लिखना धौलावीरा, आप देखना, आप आश्चर्य करोगे वो ऐसी जगह पे सिचुएटेड है, ठीक है। चलो टाउन प्लानिंग में ही आगे जो ये चीज़ें आ रही हैं, in Mohenjodaro big public bath, great bath, देखो ये, ये इमेज है ग्रेट बाथ की, ठीक है।
आ, ये अब एरियल इमेज है ग्रेट बाथ की, बिल्कुल इस तरीके। अब देखो कितना अच्छा स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है। अब यहाँ इस तरीके के दिखाया गया है कि ये, ये पूरा पानी से भर जाता था, ठीक है। और ये एक रिलीजियस प्लेस था कि लोग किसी ओकेजन पे, अब जैसे देखो अमावस्या हो गया या ये सब चीज़ें हो गई, उनका भी वैसा ही कुछ चलता था। तो ऐसा दिखाया गया है कि लोग यहाँ पे उतरते थे, या तो यहीं बात कर लेते थे या फिर ऐसे इससे गुजरते हुए जाते थे और फिर आगे निकल करके निकल जाते थे। यहाँ पे बगल में ये सब जो एरिया ने चेंजिंग रूम वगैरह भी यहाँ पे डिस्कवर किया गया है कि कपड़े उपड़े बदलने के लिए यहाँ पे चले आते हैं। अच्छा, जब हम कपड़े की बात करते हैं तो याद रखना कि इस एरिया में कॉटन बहुत प्रोड्यूस होता है, कॉटन बहुत ज़्यादा, और इनके जो भी कपड़े होते थे सब कॉटन के बने होते थे, इसलिए कॉटन को सिंधौन भी कहा जाता है। सिंधौन याद रखना, कॉटन को सिंधौन कहा जाता है। सिंधौन कैसे? देखो जो पूरा विश्व है हमारा, उस समय जिस ज़माने में वो कपड़ा पहनना नहीं जानता था, उस वक्त ये लोग जो है बहुत अच्छे तरीके से क्लोथिंग करते थे, कॉटन के बने हुए कपड़े इस्तेमाल करते, यानी कि इन पर सिलाई बुनाई की भी टेक्निक आती थी। जो ऊन है वो हमको भेड़ से मिलता है या शिप से मिलता है, इन सब, या भेड़ शिप तो एक ही है, और भी बहुत सारे जानवर हैं जहाँ से हमको ऊन मिलता है, ठीक है। तो पूरा विश्व जो है, वर्ल्ड जो है वो ऊन जानता था कि जानवरों से निकलता है, लेकिन सिंध ही एक जगह ऐसा है जहाँ उनको उगाया जाता है, इसलिए जो रुई है उसको सिंधौन कहा जाता था कि ये सिंध का ऊन है और ये बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे अवेलेबल होता था, ठीक है। ये भी आगे स्लाइड में है मेंशन, मतलब यहाँ क्योंकि यहाँ आवश्यकता थी तो हमने बात कर लिया। तो जो ग्रेट बाथ है ये 12 मीटर, बारह बटा सात है ना, और ढाई मीटर, लगभग 2.4 मीटर डेप्थ है ना, यानी कि इस तरीके से 12 मीटर, ऐसे 7 मीटर और 2.4 मीटर, इतना गहरा है। और ऐसा कहा जाता है कि आज भी अगर इसमें पानी भर जाता है ना, बारिश का पानी, तो लीक नहीं करता पानी, मतलब बिल्कुल ही लीक प्रूफ बनाया गया है। Has been found step led to either end of the surface, ठीक है, either end of surface with with changing rooms along side. तो जाहिर सी बात है नहाने के हेतु ही काम आता था। The great bath was probably use for ritual bathing, है ना। देखा, अब हो सकता है कि शादी होती हो या कुछ फेस्टिवल होता हो या अपने जो देवी देवता वगैरह वहाँ वहाँ रिलीजियस चीज़ें पाई जाती थी, पूजा वगैरह होता था, उसके लिए, है ना। लैम्प पोस्ट भी यहाँ देखा गया है, जो हमने हड़प्पा वाले में बात की। There were special series constructed for travellers and the system of watch and ward night. अब देखो यार, ये सब चीज़ें लिखने को तो ज़रूर है, लेकिन अगर वाकई में उस समय एग्जिस्ट करती थी तो ये बहुत ज़्यादा मॉडर्न चीज़ें हैं, ठीक है। चलो अब एग्रीकल्चर के ऊपर में बात करते हैं।
पेपर में ये चीज़ें पूछते हैं ग्रेट बाथ कहाँ से एक्सकावेट हुआ, तो इतना डिस्कशन हो गया कि दिमाग में आपके रह ही जाएगा। और ये डायमेंशन वगैरह नहीं पूछेंगे, इसके पीछे मत जाना है कि कौन सा डायमेंशन पूछेंगे नहीं पूछेंगे। हाँ, लेकिन इसको ग्रेट बाथ क्यों बोल सकते हैं, क्योंकि इसके बगल में चेंजिंग रूम मिले थे, इसलिए इसको बोला गया कि ये ग्रेट बाथ है, पानी संरचना करने के लिए नहीं था, ठीक है। एग्रीकल्चर, अब देखो हमने यहाँ वही उन सिंधौन जो हमने बोला, आप उन जानते हो, इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पहले भी खेती होती थी, अभी भी, अभी भी सिंध के एरिया में उनकी खेती बहुत ज़्यादा, कपास की खेती बहुत ज़्यादा होती है। फ्लड प्लेन था पूरे एरिया, INDUS VALLEY का है तो फ्लड प्लेन है, इंडस का प्लेन्स है। इन नवंबर, अब ऐसा लिखा गया, मतलब इनका अपना रिसर्च है कि उस एरिया में उस समय बोते थे। When the flood water receded and repeatedly harvest. अच्छा, ऐसा बहुत जगह बताया गया कि डबल कल्चर भी होता था ना, people grow wheat, barley, rye, matar, sesame, mustard oil, rice in, देखो सब कुछ हो रहा है, कॉटन, डेट, मेलन, सब चीज़ें हो रही हैं। Were the first to use produce cotton in the world, एकदम एक नंबर का कोई सवाल है, एकदम इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछ जाएगा। और हमारे लिए बहुत अच्छी बात है कि हम ही वो लोग हैं जो, जो जिन्होंने रुई की शुरुआत की, रुई से कपड़े बनाने की शुरुआत की, ठीक है, सूत काट करके फिर इसे बनाया जाता था। In Kalibangan field were plug with wooden plough, याद रखना एकदम एक मार्क्स का क्वेश्चन बन रहा है कि कालीबंगन में जो हमको अवशेष मिले हैं, जुते हुए खेत के अवशेष मिले हैं। एक्सकावेशन हुआ तो जैसे जुते हुए खेत में आर्य बनी होती है ना, उस तरीके का हमको नीचे से मिला जो कि ठोस था, उसके ऊपर परत दर परत मिट्टी चलती चली गई, खुदाई के दौरान वो मिली। हल भी मिले हैं, हल, हल के भी एक दो एग्जाम्पल मिले हैं, तो ये याद रखिएगा कालीबंगन से वुडन प्लग्स मिले हैं, ये हल ही हुआ, प्लग फील्ड मिले। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल भी इस ज़माने में होता था, तभी हल वगैरह का वो चलाते होंगे जानवर से, लार्ज स्केल, ठीक है। Beside the cattle, sheep, pig, camel and cat, ये चीज़ें हैं domesticated. Horse were not in regular but elephant was, हालाँकि हॉर्स के भी यहाँ पे रिमेन्स मिले हैं। देखो अच्छा यहाँ है remains of the horse Surkotada and dogs with men in grave of Ropar has been discovered. याद रखना रोपड़ में आपको यहाँ पे किसी मनुष्य को कुत्ते के साथ में दफनाया गया था, तो दिखाता है कि मैन और एनिमल के बीच में रिलेशनशिप उस ज़माने में था। इसी तरीके का सेम चीज़ हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था, जो, जो कि बुर्जा होम का था, जहाँ पे इस तरीके का चीज़ देखने को मिला था। Produce sufficient to feed themselves, definitely there was no exchange of food grains export import. अब देखो यार यहाँ पे लिखा है no exchange of food grain export import, लेकिन आगे चल करके बहुत ज़्यादा मात्रा में ये पता चला कि खेती होती थी, सरप्लस खेती होती थी, और ये मतलब ये इस कुछ दिया हुआ ऐसा, लेकिन ये थोड़ा गलत लाइन लिख दिया है, नो एक्सचेंज ऑफ ये, ये ऐसा नहीं है। फूड ग्रेन्स अनाज का बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट, सॉरी इंपोर्ट नहीं होता था, ठीक है, इंपोर्ट नहीं होता था, एक्सपोर्ट ज़रूर होता था, ठीक है, अनाज का एक्सपोर्ट बहुत होता था। फूड ग्रेन स्टोर इन ग्रैनरी हड़प्पन, ये ग्रैनरी हड़प्पा से याद रखना ग्रेट ग्रैनरी मिली है, इंपॉर्टेंट है, ग्रेट ग्रैनरीज। ग्रैनरीज क्या होता है? अनाज रखने के लिए। जैसे आप पटना का गोल घर देखे हो, बिल्कुल अनाज रखने के लिए वो बना था। उसी तरीके से यहाँ पे ग्रेट ग्रैनरीज, ठीक है, कहाँ से मिला? हड़प्पा से। बहुत बड़ा एरिया जहाँ पे अनाज को स्टोर किया जाता था, लेकिन ट्रेड अनाज का होता था, ठीक है। अब देखो, जैसे हमने भी बात करी, ये पूरा इलाका जो है एग्रीकल्चर इसलिए हो पाता था कि पूरा ग्रीन एरिया है, ठीक है। यहाँ पे इंडस वैली के आसपास में सिंधु घाटी की प्लेन्स है, यहाँ पे आपके पास में फर्टाइल एरिया है, ये पूरा एरिया फर्टाइल है, आप आराम से एग्रीकल्चर करो, पानी की दिक्कत नहीं है, फ्लड प्लेन्स है, पानी भरपूर मात्रा में, और एग्रीकल्चर है तो आप सेटल भी हो जाए, और नहीं तो आप देखो इस तरीके का सेटलमेंट बना के वो मतलब वो शहर ही ऐसा बसा रहे हैं, ठीक है, कि नदी हो बीचों बीच से दोनों साइड इन्होंने बसा दिया, या इन्होंने ऐसा सेटअप किया कि बीच से नदी गुजरे और उसके बगल में हम खेत लगाएँ ताकि आसानी से खेती कर सकें। एडवांसमेंट टेक्नोलॉजी है ना। चलो अब बात करें ट्रेड एंड कॉमर्स की। अब देखो यहाँ कहा गया है well knit external internet trade. External internet मतलब कि हमने अभी देखा ना डिलमन सभ्यता, मेसोपोटामिया, वहाँ से भी ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। ये, ये जो यहाँ पे आपको बात किया जा रहा है, ये, ये इमेज दिखाता है इजिप्टियन कल्चर को, ठीक है, ये मेसोपोटामियन कल्चर को और ये चाइनीज कल्चर को, चाइनीज कल्चर को, ठीक है। इजिप्टियन कल्चर को अगर हम बोलें तो ये उनके कंटेम्प्रेरी थे। कंटेम्प्रेरी मतलब क्या हो गया, समकालीन। तो जिस समय सिंधु घाटी सभ्यता एग्जिस्ट करती थी उस समय इजिप्शियन सभ्यता भी थी, उसी समय मेसोपोटामियन सभ्यता भी थी, उसी समय चाइनीज सभ्यता भी थी। ये सभ्यता थी तो यहाँ भी उसी तरीके की चीज़ें थी, लेकिन अगेन उतनी एडवांस्ड नहीं थी जितनी इंडस वैली थी। इंडस वैली में इंपोर्ट नहीं होता था, मतलब इसके बहुत कम साक्ष्य मिले कि कुछ चीज़ें बाहर से आई, लेकिन एक्सपोर्ट होने के यानी कि यहाँ से वहाँ भेजा गया, इसके बहुत साक्ष्य मिलते हैं। इजिप्शियन कल्चर एक फैक्ट के रूप में याद रखना, ये नील नदी के आसपास में ये बसी पूरी। मेसोपोटामिया जो है ये दो नदी है ना, एक टाइग्रिस और दूसरा यूफ्रेटिस। ये पेपर में पूछ देते हैं ना, ये, ये आज का इराक का एरिया है, ठीक है। और चाइनीज आप जानते हो हुआंग हो और यारलंग शांगपो, ऐसा बहुत सारा है ना, यारलंग शांगपो लिख लेना, ठीक है। There no metallic money in the circulation, हमने बोला ना मेटलिक मनी नहीं है, मतलब कैसा है, आइदर वो सील्स को ही शायद कहीं ना कहीं बोला जा सकता है कि सिक्के के रूप में यूज होते थे, लेकिन अगेन उसका भी साक्ष्य नहीं है। बार्टर सिस्टम ऐसा होता था कि एक, एक चीज़ दी दूसरी चीज़ ले ली, लेकिन अगेन इसके भी बहुत कम प्रूफ मिले कि बार्टर में कि क्या लेके आएंगे, यहाँ तो चीज़ें सरप्लस है। Weight and measure of accuracy exist, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वेट मेजरमेंट सिस्टम है, लोथल में इसके साक्ष्य मिले हैं। The weight were made up of limestone, steatite and were generally cubical in shape.
Sixteen was the unit of measurement, ठीक है, मतलब जो सबसे कम आप मेजर कर सकते हो वो सिक्सटीन यूनिट है। उसके बाद सोलह बटखरा, यानी हो सकता है कि एक सौ साठ ग्राम या सोलह के जी का बटखरा इस तरीके का मिलता होगा। ये इस तरीके के बटखरे छोटे-छोटे भी हैं, लेकिन सब कुछ जो है वो सोलह के अनुपात में ही है। तो ये, ये, ये वहाँ से एक्सकवेशन में मिला है वजन, यानी कि जैसा आज का हमारा वो तुला रहता है ना वेट, उस तरीके का इनके पास भी कुछ रहा होगा जिस पे ये बटखरा। आप सोचो, मतलब सोच रहे हैं और चीज़ों को करते चले जा रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि एक साइड पे मिली, ये चीज़ें कॉमन है, ये पूरे INDUS VALLEY में कॉमन है कि हर चीज़ें हर जगह पे ये चीज़ें मिली, ठीक है। दी, दी मेसोपोटामियन रिकॉर्ड फ्रॉम तेईस सौ पचास बीसी, ये रेफर कर, देखो मेसोपोटामिया में वो उनके रिकॉर्ड ये कहते हैं कि इनके साथ जो ट्रेड होता था वो होता था मेलुहा से, the ancient name of Indus region. तो याद रखना, ये भी हमने अभी एक नया चीज़ सीखा कि मेलुहा, इसका नाम मेलुहा हो सकता है, ठीक है, याद रखना मेलुहा। यहाँ देखो हमने बताया दिलबन के बारे में, ये मगान की कल्चर है और ये मेसोपोटामिया का कल्चर है, यूफ्रेट्स और टिग्रिस रिवर के आसपास में ये मेलुहा। तो आपसे पेपर पूछ सकते हैं कि मेलुहा इनमें से किसको कहा जा सकता है, तो सिंधु घाटी सभ्यता है, ठीक है। Harappan seals and other material type in found in Mesopotamia, these were also instance of trade with Sumer, Babylonia और इजिप्ट, हमने भी डिस्कस किया। इस तरीके के कुछ सील्स वहाँ से मिले हैं, ठीक है। तो इससे कहा जा सकता है कि ट्रेड होता था, व्यापार होता था। अब आप देखो flint tool work, shell work, ये सब चीज़ें। शेल वर्क का मतलब वो जो कांच नहीं, वो कांच, कांच बोलते हैं इसको, जो कि समंदर के आसपास के एरिया से यहाँ पे निकलता है, उस चीज़ भी मिलती। चूड़ियाँ वगैरह बनती थी, काली बंगन की, मतलब काली चूड़ियाँ इस तरीके से शायद हो सकता है नाम पड़ गया हो। Raw material from this came from different sources, gold from north Karnataka, है ना, ये हट्टी माइंस आपको पता ही होगा, वहाँ से सोना भी आता था। अब देखो नॉर्थ कर्नाटका का जिक्र है यहाँ पर, यानी कि जब INDUS VALLEY CIVILISATION यहाँ एग्जिस्ट करता था तो नीचे में भी कुछ कल्चर यहाँ पे द्रविडियन पीपल यहाँ पे रहते थे और ये भी व्यापार करते थे। यहाँ पे लिखा हुआ है कि gold from the north Karnataka आता है, silver and lapis lazuli from the Afghanistan, Afghanistan के एरिया से यहाँ पे सिल्वर वगैरह आ रहा है, लापिस लाजूरी आ रहा है, and Iran copper from Khetri and Balochistan, ठीक है, ये याद रखें। तो लास्ट में बात किया कि कॉपर जो है खेतरी माइन से ही यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। Bead making factory existed in Chanhudaro and Lothal, ठीक है। बीड्स मतलब वो, अ, मन के बनना, मतलब वो जो मोती वोती गले में पहनने के लिए बनाते हैं ना, वो यहाँ से बनाया जाता है। देव आइटम फॉर एक्सपोर्ट, ये एक्सपोर्ट होते थे, वहाँ पे जाते थे। The inland transport was carried out by bullock carts, ठीक है, ये, अ, इसके प्रूफ बहुत सारे मिले हैं।
Every merchant और mercantile family probably had a seal bearing an emblem. तो ऐसा कहा जा रहा है कि हर परिवार का अपना एक सील है, emblem of an of a religious character and a name of brief discussion on other side, ठीक है। The standard Harappan seal was square and अब जो भी चीज़ है यहाँ पे कुछ नेम सील हम लोग एक देखेंगे। अब देखो ट्रेड है तो सबसे इंपॉर्टेंट है डॉकयार्ड, ठीक है। ये, ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये लोथल की तस्वीर है और ये एक डॉकयार्ड की तस्वीर है और ये वही डॉकयार्ड है जो लोथल का सबसे फेमस है। यहाँ पर आज के डेट में चीज़ें जो हैं वो कनेक्टिंग जो चीज़ें वो ढक गई है। ऐसा बताया जाता था कि इस एरिया में स्टोरेज एरिया हुआ करता था और आगे चल कर के ये जो है आपको साबरमती नदी से कनेक्ट होती थी आगे चल कर के, ठीक है। और जो समंदर का जब पानी बढ़ता था, बढ़ जाता था, थोड़ा सा बढ़ता था, तो जो शिप बाहर रहती थी वो शिप इधर से यहाँ आती थी और फिर यहाँ पे लोड होती थी, ठीक है। इनमें सब सामान भरा जाता था और फिर जैसे पानी वापस भरता था तो ये शिप निकल जाती थी और नई शिप जो वेटिंग करती थी वो चली आती थी। तो ये एक मॉडर्न डे डॉकयार्ड की तरह उस समय काम करता था। याद रखना लोथल डॉकयार्ड के लिए बहुत फेमस है। Rangpur, Somnath and Balakot functional sea port, ये डॉकयार्ड है ना, डॉकयार्ड मतलब थोड़ा सा ज़मीन के अंदर, मतलब थोड़ा सा हल्का सा अंदर बसता है और ये सी पोर्ट मतलब बिल्कुल समंदर के किनारे है, ठीक है। याद रखना इनमें से रंगपुर नहीं होगा, यहाँ पर बालाकोट यहाँ पे रहेगा, ये थोड़ा सा गलत हो गया है, ये थोड़ा सा गलत हो गया है। यहाँ पे ये याद रखना सूत का गेंडोर ये सब चीज़ें, ये आउटलेट है, ये, ये ये पोर्ट है, ये थोड़ा सा गलत है, इसको मत लिखना, कुछ चीज़ें हमने यहाँ पे शायद एडिट नहीं करी अच्छे से, ठीक है। तो देखो हमने अभी बात की लोथल, देखो ये लोथल काफ़ी अंदर है। धौलावीरा भी हमने बोला ना कि ये लगभग ऐसी जगह, थोड़ा सा ये मैप में ऊपर दिखाया गया, हल्का सा यहाँ पर है ये चीज़, ठीक है। तो धौलावीरा कच्छ के एरिया में है जो कि यूनिक साइट है। लोथल भी जो है वो काफ़ी अंदर है और ऐसा इतना अंदर अंदर है, मतलब ऐसा कहा जा सकता है कि ये जो है वो पोर्ट जो है वो लगभग यहाँ नदी जो है इस एरिया में जो निकलती है उसके सहारे यहाँ पे ट्रेड होता रहा है। चलो आर्ट एंड क्राफ्ट को अब हम लोग अगले क्लास में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये लेक्चर काफ़ी लंबा हो गया, हो बहुत सी चीज़ें डिस्कस हुई होंगी और अभी भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, है ना, कंटिन्यू करेंगे हम लोग लेक्चर टू में। Okay, thanks.